मिक्सचर बिस्किट की तरह फैक्ट्री में बनेगा बच्चा, पिज्जा जैसी होगी होम डिलीवरी, आ गई नई मशीन। छोरा चाहिए गोरा तो दबाइए बटन, लूला लंगड़ा अंधा बहरा बच्चा 2050 के बाद पैदा ही नहीं होगा। लैब में बना बच्चा ना माँ का दूध पिएगा ना पिता का दुलार देखेगा, बस सभी के बच्चों से होगा अलग। फैक्ट्री में जैसे खिलौना बनता है वैसे ये बच्चे बनने वाले हैं। सुनकर यकीन नहीं होता तो ये तस्वीर देखिए जिसमें से बच्चा झांकता हुआ दिख रहा है। इस मशीन को वैज्ञानिक बेबी पोर्ट कहते हैं, लेकिन आप इसे कृत्रिम गर्भाशय कह सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी मशीन है जिसमें रखने के बाद बच्चे को बढ़ने के लिए मां के गर्भ की जरूरत नहीं पड़ेगी और नौ महीने बाद जब इस मशीन से निकलेगा तो बिल्कुल अभी के बच्चों की तरह दिखेगा। इसके कई फायदे नुकसान भी हैं, जिस पर हम आए उससे पहले जर्मनी के वैज्ञानिक और फिल्म प्रोड्यूसर हाशम अल घाइली का दावा सुनिए। घाइली का कहना है, इक्टोलाइफ कंपनी दुनिया की पहली आर्टिफिशियल यानी कृत्रिम बच्चा बनाने वाली कंपनी होगी। इस प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए 75 लैब बने हैं, जिनमें से हर लैब में 400 बेबी पॉड लगाए। कुल मिलाकर 9 महीने बाद तीस हजार बच्चे बनकर तैयार हो जाएंगे। ये जो मशीन आपको दिख रही है, इसमें पुरुष का स्पर्म और महिला का एग रखा जाएगा, जो भ्रूण बनेगा। फिर कुछ दिनों तक वैज्ञानिक उसकी देखरेख करेंगे। फिर दो तीन हफ्ते बाद माँ बाप को बुलाकर एक रिमोट देंगे। उन्हें ये भी ऑप्शन देंगे कि आप चाहें तो इस मशीन को।